Shiv जी को जिनका रूप इतना प्रचंड है, उनके पास सांप है, त्रिशूल है, तांडव रुद्र अवतार में होते हैं, उनको Bholenaath क्यों कहते हैं? एक तरफ है Bholenaath जो नाम अलग है, और फिर है Shiv जी का जो स्वरूप है। ऐसा क्यों है? Shiv जी को Bholenaath इसलिए बोलते हैं क्योंकि वो लोगों से प्रसन्न बहुत जल्दी हो जाते थे। अगर कोई भी Shiv की आराधना करता है, उनकी तपस्या करता है, Shiv जी जल्दी ही प्रकट होकर उनको वरदान दे देते थे। आपने देखा होगा जितनी भी कहानी है सब में बोलते मुझे Shiv का वरदान मिला, मुझे Shiv का वरदान मिला। बाकी देवताओं के कम वरदान मिले थे, लेकिन Shiv जी सबसे ज़्यादा वरदान देते थे। ऐसी ही कहानी है, एक राक्षस था, उसने बहुत ज़्यादा तपस्या तपस्या की, तो Shiv जी प्रकट हो गए। उसने बोला क्या वरदान मांगना मांग लो। उस राक्षस ने ये वरदान मांगा कि वो जिसके भी सर पे हाथ रखेगा वो भस्म हो जाएगा। तो उस राक्षस का नाम भस्मासुर हो गया। अब फिर राक्षस के मन में खोट आ गया, उसने ये सोचा कि अगर मैंने Shiv के सर पे हाथ रख दिया तो Shiv भस्म हो जाएंगे और वो सर्वश्रेष्ठ बन जाएगा पूरे सारे लोगों में। फिर देवताओं ने लीला रची। फिर एक देवता ने मोहिनी का एक स्वरूप, एक बहुत ही सुंदर नारी का स्वरूप लेके राक्षस के सामने चले गए और उसको मोहित करने लगे। राक्षस तो मोहित हो गया। फिर ऐसा खेल खेला मोहिनी ने कि उसने जहां भी हाथ रखा उसने राक्षस को बोला कि उसको भी वही करना है। मोहिनी ने अपने कंधे पे हाथ रखा, राक्षस ने अपने कंधे पे हाथ रखा, मोहिनी ने अपने कमर पे हाथ रखा, राक्षस ने अपने कमर पे हाथ रखा, मोहिनी ने अपने सर पे हाथ रखा, राक्षस ने सर पे हाथ रखा और वो था भस्मासुर, तो वो भस्म हो गया। ऐसी छोटी छोटी कई कहानियां जिनसे लोग ये कहते हैं कि Shiv जी की अगर आप सच्चे मन से पूजा करो, आराधना करो, वो इतने भोले हैं कि आपकी पूजा से प्रसन्न होकर आपको वरदान दे देते हैं और इसीलिए उनका नाम पड़ा Bholenaath. किसी भी Shiv भक्त के साथ ये वीडियो शेयर ज़रूर कीजिएगा। मैंने ये कहानी अपने घर पे सुनी है तो मैंने आपके साथ शेयर किया। अगर आपको कहानी अच्छी लगे तो आप भी आगे शेयर कर दीजिए। जय Bholenaath.